प्रेगनेंसी में आज हम लोग जानेंगे सबसे इंपॉर्टेंट ultrasound कौन सा होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Aditya Mishra, Hubble diagnostic Kanpur से। प्रेगनेंसी में सबसे इंपॉर्टेंट स्कैन दोस्तों Anomaly scan, TIFFA scan या Level II Scan होता है। तो ये स्कैन कब किया जाता है? ये स्कैन किया जाता है 18 से 20 हफ्ते के बीच में। और इसमें हम लोग क्या-क्या देखते हैं? इसमें हम लोग बच्चे के जितने ऑर्गन्स डेवलप हो चुके होते हैं उन सब की बहुत ही डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। तो डिटेल्ड एनालिसिस में हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हेड से। हेड में क्या देखते हैं? हेड में ब्रेन के सारे पार्ट्स को हम लोग मेज़र करते हैं और देखते हैं कि क्या वो उस टाइम ऑफ प्रेगनेंसी के हिसाब से सही डेवलप हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर उसके बाद हम लोग बच्चे की पूरी स्पाइन को देखते हैं। स्पाइन में देखते हैं कि भाई कहीं कोई डिफेक्ट तो नहीं है। एक बीमारी होती है मेनिंगोसील, कहीं वो तो नहीं, कहीं पीठ में गुम्मड़ तो नहीं निकला हुआ है। फिर उसके बाद दोस्तों बेबी का फेस देखा जाता है। फेस में एक एनॉमली बड़ी कॉमन होती है, आपने देखा होगा क्लेफ्ट लिप, क्लेफ्ट पैलेट, मतलब लिप कई बार लोगों की ओठ कटे होते हैं, तो वो भी देखने बहुत ही अहमियत है, उस चीज़ को देखा जाता है। उसके बाद दोस्तों हम लोग नेक में आते हैं। नेक में हम लोग देखते हैं कि नेक में कहीं कोई और समस्या तो नहीं है। फिर थोरैक्स में, थोरैक्स मतलब हम लोग चेस्ट को देखते हैं। चेस्ट में सबसे पहले देखते हैं चेस्ट और एब्डोमेन को विभाजित करने वाला डायफ्राम इंटैक्ट है कि नहीं इंटैक्ट है। ये भी एक एनॉमली होती है, ये भी एक समस्या होती है, एक विकृति होती है कि कई बार जो, जो सेपरेट करता है चेस्ट और एब्डोमेन को वहाँ पे डिफेक्ट होता है तो आंतें ऊपर आ जाती हैं। फिर हम लोग चेस्ट में हार्ट के डिफरेंट पार्ट्स को देखते हैं, हार्ट के चार चैम्बर्स को सेपरेटली देखते हैं और उन उनसे खून ले जाने वाली नसों को देखते हैं और पूरे शरीर से खून को ले आने वाली नसों की भी जानकारी लिखते हैं। क्या सारे कनेक्शन सही रूप से हैं कि नहीं, ये चीज़ भी ध्यान से देखी जाती है। फिर दोस्तों चेस्ट के बाद हम लोग आते हैं एब्डोमेन में। एब्डोमेन में एक स्टमक को देखते हैं और गॉल ब्लैडर भी दिखता है अगर तो देख देते हैं। फिर हम लोग किडनीज को ध्यान से देखते हैं, किडनीज में कोई प्रकार की प्रॉब्लम तो नहीं है, किडनी में सूजन तो नहीं है, कहीं कोई सिस्ट तो नहीं है या कोई और पैदाइशी बीमारी तो नहीं है। फिर हम लोग बावल को देखते हैं। बावल मतलब जो आंतें होती हैं, आंतें सही प्रकार से हैं कि नहीं। और फिर उसके बाद हम लोग ब्लैडर पे ध्यान देते हैं। ब्लैडर मतलब पेशाब की थैली भी देखते हैं। तो बच्चे में ये बहुत अहम चीज़ है, कई बार जब किडनीज नहीं सही से काम करती हैं तो बच्चे का पेशाब की थैली नहीं भरी होती, तो पेशाब की थैली इस चीज़ का सूचक है कि किडनीज अच्छा काम कर रही हैं। उसके बाद दोस्तों फिर हम लोग दोनों हाथ उंगलियां गिनने का प्रयास करते हैं, लेकिन अगर मुट्ठी बंद है तो कई बार नहीं भी काउंट हो पाती हैं। फिर हम लोग लेग्स को देखते हैं, लेग्स के सारे पार्ट्स को पंजे तक देखते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग बच्चे के पूरे स्ट्रक्चर की डिटेल एनालिसिस एंड मेजरमेंट करते हैं। तो एक ये पार्ट हो गया। उसके बाद एक चीज़ और होती है, उसको हम लोग कहते हैं soft markers of chromosomal anomaly.
वो क्रोमोसोमल एनॉमली अधिकतर केसेस में हम लोग फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो हम लोग एन टी nb scan या Nuchal scan करते हैं वहाँ देख चुके होते हैं, लेकिन सेकेंड ट्राइमेस्टर में भी कुछ मार्कर्स हैं, जैसे पेट में पल रहे बच्चे के गुर्दे में सूजन, उसकी बावल, उसकी आंतों का जो है थोड़ा और इकोजेनिक होना, या हार्ट में एक इकोजेनिक फुकाई होना, ये सब सॉफ्ट मार्कर्स हैं दोस्तों। इन सबको भी एक बार असेसमेंट करना बहुत आवश्यक होता है। तो कई बार जो लेडीज़ हमारे पास लेट आती हैं एनालिसिस के लिए, भाई फर्स्ट ट्राइमेस्टर में नहीं आई, Nuchal scan नहीं कराया, तो इन सब सॉफ्ट मार्कर्स को और उसके बाद एक चीज़ होती है क्वाड्रुपल मार्कर, ब्लड टेस्ट होता है, उस चीज़ के साथ कंबाइन करके एक क्रोमोसोमल एनॉमलीज के रिस्क का असेसमेंट किया जाता है इन पेशेंट्स में भी। तो दोस्तों ये Anomaly scan बहुत ही अहमियत रखता है। स्ट्रक्चरल एनॉमलीज, क्रोमोसोमल, अगर हमने फर्स्ट ट्राइमेस्टर में टाइम मिस कर दिया है तो हम लोग दोबारा यहाँ पे भी कुछ करने की हमारे पास संभावना रहती है। तो इस हम पूरा इसको सही समय पे Anomaly scan कराना क्यों आवश्यक है मित्रों? सही समय पे Anomaly scan कराने से भाई पहली चीज़ है कि सब प्रेगनेंसी नॉर्मल चल रही है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर कोई चीज़ एबनॉर्मल होती है तो उसके बाद ये होता है कि क्या उसका उस समस्या का जो बेबी में है उसका कोई निवारण है कि नहीं, और अगर निवारण नहीं है तो क्या-क्या ऑप्शंस हैं पेशेंट के पास में, क्योंकि अभी हम लोग के पास समय है, भाई ट्वेंटी वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी पे हैं हम लोग। और अगर निवारण है तो क्या उस, उस शहर में या उस हॉस्पिटल में उसका निवारण हो सकता है कि पेशेंट को डिलीवरी के लिए हायर सेंटर्स पे जाना पड़ेगा। तो इस प्रकार के प्रश्नों का उत्तर हम लोग Anomaly scan के पास दे सकते हैं। तो हम सब लोगों को, इन सभी गर्भ, गर्भवती महिलाओं को और उनके परिवारों को ये जानकारी देनी चाहिए कि Anomaly scan को कभी ना मिस करें, इस मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कैन, और इससे आने वाले भविष्य, आने वाला भविष्य और बेहतर होगा। धन्यवाद दोस्तों।